नमस्कार प्यारे बच्चों, अर्थशास्त्र की इस कक्षा में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम मनदीप कुमार है। आज की कक्षा में आप उपभोक्ता के व्यवहार के सिद्धांत के विषय में जानेंगे। आपने उपभोक्ता शब्द तो सुना ही होगा। उपभोक्ता कौन होता है? क्या आप उपभोक्ता हैं? और हम यहाँ पर उपभोक्ता के किस प्रकार के व्यवहार के विषय में चर्चा करने वाले हैं? हम अर्थशास्त्र में उपभोक्ता के आर्थिक अभिकर्ता या एजेंट के रूप में बाजार में किए जाने वाले व्यवहार तथा लिए जाने वाले निर्णय के विषय में अध्ययन करते हैं। इस अध्याय में हम केवल यह जानने का प्रयास करते हैं कि उपभोक्ता किसी वस्तु की दी गई कीमत पर कितनी मात्रा का उपभोग करने को तत्पर होगा तथा यह निर्णय वह किस आधार पर लेगा। व्यष्टि अर्थशास्त्र में अध्ययन किए जाने वाले मूल प्रश्नों में से एक यह है कि एक उपभोक्ता किस प्रकार अपनी सीमित आय से किसी वस्तु या सेवा को खरीदने का निर्णय लेता है। वास्तव में हमें इस विषय के अध्ययन की आवश्यकता इसलिए पड़ती है क्योंकि उपभोक्ता की आय सीमित है तथा आवश्यकताएँ असीमित हैं। उपभोक्ता का उद्देश्य अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करना होता है तथा इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए उपभोक्ता को विभिन्न वस्तुओं तथा सेवाओं के बीच में चयन करना पड़ता है। इस चयन के सिद्धांत को ही उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत कहते हैं। उपभोक्ता के व्यवहार से संबंधित सिद्धांतों का विश्लेषण दो प्रकार से किया जाता है। पहला, गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण, जिसमें उपयोगिता को अंकों में मापा जाता है, के अंतर्गत उपभोक्ता व्यवहार का विश्लेषण किया जाता है। इसे समझने के लिए गणनावाचक उपयोगिता की अवधारणा, उपभोक्ता अधिशेष, घटती हुई सीमांत उपयोगिता का नियम, सम सीमांत उपयोगिता की मदद से उपभोक्ता का संतुलन तथा मांग वक्र का व्युत्पन्न होना आदि का अध्ययन किया जाता है। दूसरा होता है क्रमवाचक उपयोगिता विश्लेषण, जिसमें उपयोगिता को अधिमान तथा श्रेणियों के रूप में देखा जाता है के अंतर्गत उपभोक्ता व्यवहार का विश्लेषण किया जाता है। इसे समझने के लिए बजट रेखा, जिसे कीमत रेखा भी कहते हैं, की विशेषताएँ, अनाधिमान वक्र की विशेषताएँ, अनाधिमान वक्र विश्लेषण के माध्यम से उपभोक्ता संतुलन का विश्लेषण, ह्रासमान सीमांत प्रतिस्थापन दर का नियम तथा अनाधिमान वक्रों से मांग के नियम का व्युत्पन्न होना आदि का अध्ययन किया जाता है।
आज की इस कक्षा में हम उपभोक्ता के व्यवहार का गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण के विषय में विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले जानते हैं उपभोक्ता कौन है। वह व्यक्ति जो अपनी आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए वस्तु तथा सेवाओं की उपयोगिता का उपयोग करता है, उपभोक्ता कहलाता है। आप सभी इस समय उपभोक्ता हैं जो मेरी अर्थशास्त्र शिक्षण की सेवाओं का उपभोग कर रहे हैं तथा अपनी अर्थशास्त्र अध्ययन की आवश्यकता को संतुष्ट कर रहे हैं। ध्यान रखिए, उपभोक्ता केवल वस्तुओं तथा सेवाओं की उपयोगिता का उपभोग करता है। वस्तु का पूर्ण रूप से उपभोग यहाँ अनिवार्य नहीं है, जैसे कुर्सी पर बैठना, पंखे की हवा लेना, मेट्रो की सवारी करना, यह सभी उपभोग हैं। आपके मन में यह प्रश्न उठ रहा होगा कि उपयोगिता क्या है। एक वस्तु की उपयोगिता उसकी आवश्यकता की संतुष्ट करने की क्षमता है। वस्तु की जितनी ज़्यादा आवश्यकता होती है अथवा उसको प्राप्त करने की जितनी ज़्यादा इच्छा होती है, उस वस्तु से उतनी ही अधिक उपयोगिता प्राप्त होती है। उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक घटना है। यह उपभोक्ता द्वारा वस्तुओं तथा सेवाओं के उपभोग तथा अधिकार से प्राप्त होने वाली संतुष्टि या आनंद या सुख किए गए अनुभव की एक भावना है। एक वस्तु की उपयोगिता न केवल व्यक्ति व्यक्ति के अलग होती है, अपितु एक उपभोक्ता की मन की स्थिति तथा उपभोग के स्तर के अनुसार भी अलग-अलग हो सकती है। उपयोगिता का वस्तु की उपयुक्तता या उपयोग क्षमता से कोई संबंध नहीं है। ऐसी वस्तुएँ भी होती हैं जिनके उपभोग को उपयुक्त नहीं माना जाता, किंतु उपभोक्ता को उनके उपभोग से संतुष्टि प्राप्त होती है, इसलिए उस वस्तु में उपयोगिता का गुण पाया जाता है। उदाहरण के लिए, नशीले पदार्थ का उपभोग उपयुक्त नहीं है, किंतु संतुष्टि प्राप्त करने के लिए उपभोक्ता इनका प्रयोग करता है। एक उपभोक्ता की आवश्यकता उसके व्यवहार को समझने का मूल आधार होती है। एक उपभोक्ता अपनी आवश्यकता को संतुष्ट करने की क्षमता अर्थात उपयोगिता के आधार पर किसी वस्तु का चयन करता है। आइए गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण को और बेहतर तरीके से जानते हैं। गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण की मान्यता है कि उपयोगिता के स्तर को संख्याओं में मापा या व्यक्त किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, एक ग्लास जूस से प्राप्त उपयोगिता को मापा जा सकता है और कहें कि एक ग्लास जूस 50 इकाई उपयोगिता प्रदान करता है। आगे चर्चा करने से पहले यह उपयोगी होगा कि हम उपयोगिता से संबंधित तीन अवधारणा को समझें। पहली, प्रारंभिक उपयोगिता। एक वस्तु की पहली इकाई से प्राप्त उपयोगिता को प्रारंभिक उपयोगिता कहा जाता है। उदाहरण के लिए, जूस के पहले ग्लास के उपभोग से प्राप्त उपयोगिता को प्रारंभिक उपयोगिता कहते हैं। दूसरा, कुल उपयोगिता।
टोटल यूटिलिटी। एक वस्तु की एक निश्चित मात्रा से प्राप्त उपयोगिता का योग जो किसी वस्तु की दी गई मात्रा का उपभोग करने से प्राप्त होती है, एक उपभोक्ता द्वारा उपभोग की गई एक वस्तु की सभी इकाइयों से प्राप्त उपयोगिता का कुल उपयोगिता कहा जाता है। जूस के तीन गिलास के उपभोग से प्राप्त उपयोगिता को कुल उपयोगिता कहते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो एक वस्तु की प्रत्येक इकाई से प्राप्त होने वाली उपयोगिता के योग को कुल उपयोगिता कहते हैं। वस्तु X की अधिक मात्रा उपभोक्ता को अधिक संतोष प्रदान करती है। इसे ज्ञात करने के लिए हम इस सूत्र का प्रयोग कर सकते हैं। कुल उपयोगिता यानी कि टी यू बराबर है यू वन जमा यू टू जमा यू थ्री जमा यू फोर और इसी प्रकार यू एन तक का योग। यहाँ पर यू व एक का अर्थ है वस्तु की प्रथम इकाई से प्राप्त उपयोगिता, यू दो का अर्थ है वस्तु की द्वितीय इकाई से प्राप्त उपयोगिता, यू तीन का अर्थ है वस्तु की तृतीय इकाई से प्राप्त उपयोगिता तथा यू एन का अर्थ है वस्तु की एन इकाई से प्राप्त उपयोगिता। तीसरा, सीमांत उपयोगिता, जिसे अंग्रेजी में हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। सीमांत उपयोगिता कुल उपयोगिता में वह परिवर्तन है जो वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई के उपभोग करने से प्राप्त होता है। इसे प्रत्येक अतिरिक्त इकाई से प्राप्त होने वाली उपयोगिता भी कहते हैं। इसे ज्ञात करने के लिए हम इस सूत्र का प्रयोग करते हैं। सीमांत उपयोगिता एम यू एन यानी एन इकाई तक की सीमांत उपयोगिता बराबर होती है एन इकाई की कुल उपयोगिता अर्थात टी यू एट एन, उसमें से हम घटाते हैं एन से पहले वाली इकाई की कुल उपयोगिता T U at N minus one. यहाँ पर एम यू एन का अर्थ है एनवी इकाई की सीमांत उपयोगिता, टी यू एन का अर्थ है एन इकाई की कुल उपयोगिता और T U N minus one का अर्थ है एन माइनस वन इकाइयों की कुल उपयोगिता। कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता को इस तरीके से संबंधित किया जा सकता है। कुल उपयोगिता बराबर होती है सीमांत उपयोगिता पहली इकाई की जमा सीमांत उपयोगिता दूसरी इकाई की जमा सीमांत उपयोगिता तीसरी इकाई की। इस प्रकार एन इकाई तक की सीमांत उपयोगिता का योग कुल उपयोगिता होता है। सरल रूप में इसका अर्थ है कि वस्तु की एन इकाइयों के उपभोग से प्राप्त उपयोगिता प्रथम इकाई की सीमांत उपयोगिता, द्वितीय इकाई की सीमांत उपयोगिता और इसी प्रकार एनवीं इकाई तक की सीमांत उपयोगिता का कुल योग कुल उपयोगिता कहलाता है। अब प्रश्न उठता है कि इस उपयोगिता को मापेंगे कैसे?
प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री जेरेमी बेंथम, नव प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री अल्फ्रेड मार्शल आदि का मानना था कि उपयोगिता गणनावाचक अथवा मात्रात्मक रूप से मापी जा सकती है, जैसे हम ऊंचाई या वजन आदि को मापते हैं। इनके अनुसार एक व्यक्ति मात्रात्मक गणनावाचक पदों में वस्तु से प्राप्त संतुष्टि अथवा उपयोगिता को व्यक्त कर सकता है। अर्थशास्त्री जेरेमी बेंथम ने यूटिल्स नामक माप की एक मनोवैज्ञानिक इकाई का निर्माण किया। इस प्रकार कोई व्यक्ति कह सकता है कि ए वस्तु की इकाई के उपभोग से उसे 10 यूटिल के समान उपयोगिता प्राप्त होती है तथा बी वस्तु की एक इकाई के उपभोग से 20 यूटिल्स के समान उपयोगिता प्राप्त होती है। इसके अलावा उपयोगिता के गणनावाचक माप में निहित है कि एक व्यक्ति आकार के संबंध में वस्तुओं से प्राप्त उपयोगिता की तुलना कर सकता है, अर्थात उपयोगिता का एक स्तर दूसरे से कितना अधिक है। मार्शल के अनुसार सीमांत उपयोगिता वास्तव में मुद्रा के पदों में मापने योग्य है तथा मुद्रा उपयोगिता को मापने की एक छड़ी है। मुद्रा की एक इकाई की उपयोगिता को एक यूटिल माना जा सकता है। अब उपयोगिता के गणनावाचक माप किन बातों पर या किन मान्यताओं पर आधारित है, यह जानते हैं। पहला, उपयोगिता का गणनावाचक माप किसी वस्तु की उपयोगिता को इकाइयों में मापा जा सकता है, जिसे हम यूटिल्स कहते हैं। दूसरा, उपयोगिताएँ योगात्मक होती हैं, अर्थात एक वस्तु के उपभोग की गई सभी इकाइयों से प्राप्त उपयोगिता को मापकर कुल उपयोगिता की गणना की जा सकती है। तीसरा, उपयोगिता स्वतंत्र है, अर्थात यह उपभोक्ता द्वारा खरीदी गई दूसरी वस्तुओं की मात्रा से संबंधित नहीं है। इसके अलावा यह भी माना जाता है कि अन्य व्यक्तियों की उपयोगिता से भी यह प्रभावित नहीं होती है। चौथा, मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर रहती है। जब एक व्यक्ति एक वस्तु को अधिक खरीदता है तो मुद्रा की मात्रा घट जाती है तथा शेष मुद्रा की सीमांत उपयोगिता में वृद्धि हो सकती है। लेकिन इस दृष्टिकोण में मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर ही रहती है। यह मान्यता महत्वपूर्ण है क्योंकि गणनावादियों ने मुद्रा को उपयोगिता के माप के रूप में इस्तेमाल किया है तथा इस उपयोगिता के माप को स्थिर रखना बहुत जरूरी है, वरना माप छोटी बड़ी हो जाएगी। आइए अब एक वस्तु के विभिन्न मात्राओं के उपयोग से मिलने वाली उपयोगिता की तालिका तथा चित्र के काल्पनिक उदाहरण द्वारा इन अवधारणाओं को समझते हैं। इस दी गई तालिका में देखिए, जैसे जैसे हम वस्तु की मात्रा को बढ़ा रहे हैं, प्रत्येक अगली इकाई से मिलने वाली सीमांत उपयोगिता कम होती जा रही है। यहाँ एम यू वन अर्थात पहली इकाई की सीमांत उपयोगिता 10 यूटिल्स है, जबकि एम यू टू अर्थात दूसरी इकाई की सीमांत उपयोगिता घटकर 8 यूटिल रह गई है। इसी प्रकार एम यू थ्री अर्थात तीसरी इकाई की सीमांत उपयोगिता घटकर 6 यूटिल्स हो गई है। आगे भी प्रत्येक इकाई के बढ़ने के साथ सीमांत उपयोगिता घटती जा रही है तथा इकाई 6 पर यह शून्य यूटिल हो गई है तथा इकाई 7 पर यह घटकर ऋणात्मक हो गई है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वस्तु की कुछ मात्रा प्राप्त होने के पश्चात उपभोक्ता की उस वस्तु को अधिक मात्रा में प्राप्त करने की इच्छा कम हो जाती है। इसे घटती सीमांत उपयोगिता का नियम भी कहा जाता है। चित्र को देखिए, इसमें भी यही संबंध आपको नजर आएगा। आइए अब कुल उपयोगिता तथा सीमांत उपयोगिता के बीच संबंध को जानते हैं। पहला, कुल उपयोगिता घटती दर से बढ़ती है तथा सीमांत उपयोगिता घटती है, किंतु धनात्मक रहती है। रेखा चित्र में पांचवीं इकाई तक कुल उपयोगिता बढ़ रही है, किंतु सीमांत उपयोगिता ह्रासमान है लेकिन धनात्मक है। दूसरा संबंध है, जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है उस समय सीमांत उपयोगिता शून्य होती है। जब उपभोक्ता छठी इकाई का उपभोग करता है तो कुल उपयोगिता अधिकतम है तथा सीमांत उपयोगिता शून्य है। इस बिंदु पर उपभोक्ता को अधिकतम उपयोगिता मिल रही है। तीसरा संबंध, जब कुल उपयोगिता घटती है तब सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक हो जाती है। यदि उपभोक्ता छह इकाइयों से ज़्यादा उपभोग करता है तो कुल उपयोगिता घटती है तथा सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक हो जाती है। आइए अब हम ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम को जानते हैं। ह्रासमान सीमांत उपयोगिता का नियम उपयोगिता विश्लेषण का सबसे आधारभूत नियम है। यह एक वस्तु की मात्रा तथा उस वस्तु के उपभोग से प्राप्त उपयोगिता के बीच संबंध को व्यक्त करता है। ह्रासमान उपयोगिता का नियम बताता है कि जैसे-जैसे अन्य वस्तुओं के उपयोग को स्थिर रखते हुए किसी वस्तु के उपभोग को बढ़ाया जाता है तो वस्तु की हर अगली इकाई के उपभोग से प्राप्त सीमांत उपयोगिता घटती जाती है। आओ एक उदाहरण की सहायता से हम इस नियम को समझते हैं। यदि एक व्यक्ति भूखा है, वह पहली रोटी का उपभोग करता है तो उसे उच्च उपयोगिता मिलेगी क्योंकि इससे उच्च स्तर की संतुष्टि मिलती है। जैसे ही वह अधिक और अधिक रोटियों का सेवन करता है तो रोटी की हर अगली इकाई से के उपभोग से प्राप्त सीमांत उपयोगिता गिरती जाती है।
समय के एक बिंदु के बाद जब व्यक्ति संतुष्ट हो जाता है तो वह और अधिक खाने को तैयार नहीं होगा। यहाँ उपयोगिता शून्य होगी। यदि रोटी का उपभोग आगे जारी रखा जाता है तो उस व्यक्ति को नकारात्मक उपयोगिता या अनुपयोगिता प्राप्त होगी। उदाहरण के लिए ली गई तालिका में सीमांत उपयोगिता लगातार घट रही है, जो ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम के अनुरूप है। ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम के कुछ अपवाद होते हैं। ह्रासमान सीमांत उपयोगिता का नियम कुछ स्थितियों में लागू नहीं होता। पहला, वस्तु की लघु इकाई। जब वस्तु की प्रारंभिक इकाइयाँ बहुत छोटी होती हैं, तब यह नियम लागू नहीं होता। उदाहरण के लिए एक चम्मच पीने का पानी। ऐसी स्थिति में अतिरिक्त इकाइयों से प्राप्त प्रारंभिक उपयोगिता बढ़ती जाएगी तथा नियम कुछ समय के लिए कार्य नहीं करेगा। उपभोग के एक चरण तक पहुँचने के बाद ही सीमांत उपयोगिता ह्रासमान होना प्रारंभ करती है। दूसरा, दुर्लभ तथा उत्सुकता जागृत करने वाली वस्तुएँ, जैसे दुर्लभ चित्र, सोना तथा हीरा आभूषण। ह्रासमान सीमांत उपयोगिता का नियम इन स्थितियों में लागू नहीं होता है, क्योंकि इनकी अधिक और अधिक इकाइयों का संग्रह की प्राय संग्रहकर्ता या उपभोक्ता को अधिक संतुष्टि देता है। ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम की आलोचनाएँ भी की गई है। आधुनिक अर्थशास्त्रियों द्वारा कुछ आधारों पर ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम की आलोचना की गई है। पहला, उपयोगिता का माप संभव नहीं। इस दृष्टिकोण की प्रमुख आलोचना यह है कि गणनावाचक संख्याओं में उपयोगिता का माप संभव नहीं है। उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक घटना है तथा इस प्रकार मात्रात्मक पदों में इसका मापन संभव नहीं है। वास्तविक जीवन में हम केवल शब्दों में एक उत्पाद की उपयोगिता का वर्णन कर सकते हैं। दूसरा, मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर नहीं रहती है। गणनावाचक अर्थशास्त्री मानते हैं कि मुद्रा की सीमांत उपयोगिता पूर्णतः स्थिर रहती है। यद्यपि जब एक व्यक्ति मुद्रा का प्रयोग करता है तो मुद्रा का भंडार कम हो जाता है, जो शेष भंडार की उपयोगिता में वृद्धि होती है। तीसरा, उपयोगिता हमेशा स्वतंत्र नहीं होती। कभी-कभी अन्य वस्तुओं के द्वारा एक वस्तु की उपयोगिता प्रभावित होती है। कई बार उपभोक्ता संबंधित वस्तुओं के समूह के उपभोग को अधिक पसंद करता है। उदाहरण के लिए एक उपभोक्ता चाय के साथ बिस्कुट या पकौड़े पसंद कर सकता है। चौथा, अवास्तविक मान्यताएँ। यह नियम अनेक अवास्तविक मान्यताओं पर आधारित है।
यह ग्राहक के वेशभूषा, स्वाद, आय, पसंदगियों में कोई परिवर्तन नहीं मानता है। लेकिन वास्तविक जीवन में वातावरण बेहद गतिशील रहता है तथा स्वाद, वेशभूषा आदि में परिवर्तन होता रहता है। उन्नत सुविधाओं से नए उत्पाद जो अनेक बार प्रक्षेपित हो रहे हैं के साथ ग्राहकों का स्वाद तथा अधिमान बदल रहा है। हम उस विषय पर आते हैं जो हमारा मुख्य है कि उपभोक्ता का व्यवहार क्या है। उपभोक्ता के व्यवहार को समझने के लिए हमें तीन मुख्य बिंदुओं को समझना होगा। पहला, उपभोक्ता अधिमान। सबसे पहले उपभोक्ता अधिमानों की पहचान करनी होगी। यह आरेखों या बीजगणितीय रूप में किया जा सकता है। उपभोक्ता का व्यवहार उपभोक्ता के अधिमानों पर निर्भर करता है। इस प्रकार उपभोक्ता जिस वस्तु से अधिक उपयोगिता प्राप्त करता है, वह उस वस्तु को अधिमान देता है। उपभोक्ता वस्तु की अधिक मात्रा को वस्तु की कम मात्रा की तुलना में सदैव अधिमान देता है। दूसरा, उपभोक्ता का बजट प्रतिबंध। वस्तुओं की कीमतें तथा उपभोक्ता की भुगतान करने की क्षमता को जानना। उपभोक्ता की बजट प्रतिबंध का उसके व्यवहार पर प्रबल प्रभाव पड़ता है। कोई भी उपभोक्ता बजट प्रतिबंध से बाहर वस्तुओं की खरीदारी नहीं कर सकता है। उपभोक्ता विभिन्न वस्तुओं के केवल वही संयोग खरीद सकता है जो उसकी बजट के अंदर होते हैं। तीसरा है उपभोक्ता चुनाव। उपभोक्ता व्यवहार को समझने का अंतिम बिंदु उपभोक्ता द्वारा वस्तुओं की मात्रा का चुनाव है। उपभोक्ता दिए गए अधिमानों तथा सीमित आय से वस्तुओं के उस संयोजन को चुनता है जो उनकी संतुष्टि को अधिकतम करता है। उपभोक्ताओं के पास विकल्पों की बहुत बड़ी संख्या उपलब्ध होती है, किंतु एक वस्तु की अंतिम मांग उपभोक्ता के अधिमानों, वस्तु की कीमत तथा उपभोक्ता की सीमित आय पर निर्भर करती है। उपभोक्ता अधिमानों के बारे में भी कुछ मान्यताएँ बनाई गई है, आइए उन्हें जानते हैं। उपभोक्ता व्यवहार के सिद्धांत उपभोक्ता अधिमानों पर आधारित होते हैं। उपभोक्ता अधिमानों को अधिक वैज्ञानिक और वैश्विक बनाने के लिए अर्थशास्त्र में उपभोक्ता अधिमानों की कुछ मान्यताएँ बनाई गई हैं। पहला, पूर्णता। उपभोक्ता अधिमानों को सदैव पूर्ण माना जाता है, अर्थात किन्हीं भी दो वस्तुओं के विभिन्न संयोजनों की तुलना की जा सकती है। एक उपभोक्ता या तो संयोजन को दूसरे से ज़्यादा पसंद करता है या दो संयोजनों के बीच उदासीन या तटस्थ होता है। बीच की कोई स्थिति नहीं हो सकती है। गणितीय रूप में ए एक और ए दो, यह बंडल ज़्यादा अधिमान है बी एक और बी दो के बंडल से, तथा दूसरा ए एक और एक दो इस संयोजन को कम अधिमान दिया जा रहा है बी एक या बी दो की तुलना में, या दोनों। दूसरा, सकर्मकता। सकर्मकता का तात्पर्य है कि यदि उपभोक्ता X से ज़्यादा Y को तथा Y से ज़्यादा Z को पसंद करता है तो इस प्रकार उपभोक्ता हमेशा X से ज़्यादा Z को पसंद करेगा। सकर्मकता उपभोक्ता संगतता को सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक मान्यता है। गणितीय रूप में दिखाएं तो इसे X कम है Y से तथा Y कम है Z से, इस प्रकार X सदैव Z से कम होगा। तीसरा, अधिक को सदैव कम से बेहतर माना जाता है। उपभोक्ता विवेकशील है तथा वह जानता है कि एक वस्तु के अधिक उपभोग करने से ज़्यादा उपयोगिता प्राप्त की जा सकती है। इस प्रकार वह कम की अपेक्षा अधिक मात्रा को हमेशा पसंद करता है। इस चर्चा के साथ आज की कक्षा को हम यहीं समाप्त करेंगे। आज हमने गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण, उपभोक्ता कौन है, उपयोगिता क्या है, कुल उपयोगिता तथा सीमांत उपयोगिता के विषय में विस्तार से जाना। साथ ही हमने उपयोगिता को कैसे मापते हैं, उपयोगिता के गणनावाचक माप की मान्यताओं, कुल उपयोगिता तथा सीमांत उपयोगिता में संबंध, ह्रासमान सीमांत उपयोगिता का नियम, ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम के अपवाद तथा ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम की सीमाओं को भी समझा। उपभोक्ता व्यवहार के तीन मुख्य बिंदुओं को तथा उपभोक्ता अधिमान की मान्यताओं को जाना। अगली कक्षा में हम उपभोक्ता व्यवहार के गणनावाचक उपयोगिता विश्लेषण के विषय में तथा उपभोक्ता संतुलन की शर्तों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।